गुद बॉनिक फ्रेंड्स, वेलकम पैक टू मैं चैनल, तो फ्रेंड्स आज हम 36 गड़ बिलासपूर में अपना नर्सरी में आए हैं और यह मगर पारा रोड में हैं, देखिए, अपना नर्सरी मगर पारा रोड बिलासपूर, 36 गड़, तो आज में आप लोग को इसी नर्स arrangement बहुत अच्छा है फ्रेंड्स our plant की quantity भी बहुत जादा है तो मैं सारे plant की नाम नहीं बताऊंगी ज़ोकि भी gardener से उनको तो नाम पता ही होते ही है तो Croton की अच्छी variety है और यहां सबसे बड़ी खासियत यह है की plant बहुत ज़्हँदा ढेर सारे प्लांट हैं और ज्यादा quantity में यहां आप प्लांट ले सकते हैं तो अभी गेंदे के भी प्लांट बहुत सारे हैं और इस तरह से देखिए इन सिंगोनियम के भी बहुत सारे प्लांट हैं, तो आप चाहें, तो सिंगोनियम, ग्रीन वाले और पिंक वाले दोनों ले जा सकते हैं, यहां से, और सबका रेट तो मैं नहीं बताऊंगी, कुछ-कुछ प्लांट कही रेट बताऊंगी, क्योंकि सभी प्लांट के रेट अलग-अलग हैं, और यहां पर यह आएंगे तो आपको पता चल जाएगा और पाम की भी विराइटी बहुत सारी है तो मैं विंटर के प्लांट लेने ही यहां आई थी कि विंटर के कुछ प्लांट होंगे या सिटलिंग होगे तो मैं लेकर आऊँगी करके तो इस तरह से देखिए यहां पर खूब सारे प् नरसरी में सबसे अच्छी खास बती है कि इनमें बीच में पकी रोड बने हुए हैं तो आप अगर बर्सात के दिनों में भी आते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी आसाने से आप कहीं पर से भी प्लांट ले सकते हैं और यहां खूब बड़ा नरसरी है यहां पर ज़्याद सब्सक्राइब पूर्श बिस कतने अच्छी आगाए करदेगी यहां पर औरह पराम हैं Тारु औरत है से भी गेंदे ला चुके थे लड़ू गेंदा तो मैंने लिया है और आप चाहें तो यहां से 10 रुपए का एक है आप ले सकते हैं जरेनियम को भी उसी तरह से उन्होंने जरेनियम और जीनिया डैंथस गेंदा और इस तरह से आप इन सब के रेट 8 रुपए 10 रुपए 8 रुपए 10 10 रुपए ऐसी है ज़्यादा नहीं है तो आप यहां से ले सकते हैं और प्लांट की ग्रोध भी अच्छी है मैंने जो प्लांट ली है मैं आप लोग को दिखाऊंगी तो प्लांट भी अच्छा है तो आप यहां से सापिंग कर सकते हैं और देखिए फ्रेंड्स इस तरप यहाँ पर आपको बड़े-बड़े प्लांट जादा मिलेंगे और छोटे प्लांट भी मिलते हैं लेकिन प्लांट की स्थिती भी बहुत अच्छी ग्रोथ देखिए यहाँ पर जरबेरा में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और यह protr components और यह इस्पईडर प्लांट बहुत सारी वैराइटी है यहां आप चाहें तो medic G Weight अर्ल अरेलिया और की काफी बड़यग्रोथ लिये हुए ब्लांट है और सनेक प्लांट भी है את तो इस तरह से देखिए उन्होंने अरेंज करके रखा है Snake Plant की बहुंद सारी वेराइटी भी है यहाँ पर आप चाहें तो ले सकते हैं Snake Plant, Snake Plant तो ऐसा है Friends की एक Plant आप यहाँ से ले जाएंगे फिर आपके Garden में खूब सारे Plant आप तयार कर सकते हैं डिवाइट करके और my tureneia Soleneia के भी बड़े-बड़े हैं Plant और फ्लावरिंग पर भी आ गये हैं टोरेनिया तो इन्होंने अरेंज अच्छा किया है अभी पॉली बेग में भी लगा हुआ है अभी जितने भी प्लांट है कुछ गमले में लगे हुए कुछ पॉली-बेग में लगे हुए हैं और इधर यह सारे स्पाइडर प्लांट और पेंटास में मैंने रेट कलर के पेंटास पूछा था लेकिन यहां वर नहीं मिला, लाइट पिंक और डार पिंक के ही पेंटास के प्लांट थे, मैं रेट कलर के ढूंड रही थी पर मुझे नहीं मिल पाया, और इस तरह देखिए, यहां पर कोलियस की भी वेराइटी बहुत स सकते हैं यहां से पॉली बेग में लगा हुआ उन्होंने मुझे 30 रुपे बताया है कोई सभी कोलियस का प्लांट 30 रुपे और बॉल अरेलिया और इधर सारे बड़े-बड़े लिए प्लांट तो इस सकते हैं और आप от यहां में जो आपको लगाने हैं वह बलंट आप यहां से ले जा सकते हैं तो देखिये फ्रेंड कितना अच्छा गाने हैं यहां नर्सरी में यह मुझे सबसे पड़ा नर्सरी लगा यहां का यहां पर ज्यादा क्वांटिटी में प्लांट है और भी नर्सरी मैंने देखा है यह देखे जीनिया और गेंदा गेंदे भी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और यह जीनिया देखें जीनिया कि बहुत सारी कलर आपको मिल जाएंगे यहां से तो सेपलिंग भी आप चाहें यह सीडलिंग चाहें तो सीडलिंग भी एवलेबल है ले सकते हैं और बांकी जितने भी प्लांट हैं सब को उन्होंने पॉली बैग में लगा कर इस तरह रखा है गुल्दावधी के तो बहुत सारी वेराइटी है यह देखें दोनों गुल्दावधी के ही प्लांट की वेर नहीं आया मैंने देखा कुछ प्लांट बाय करोंगी करके लेकिन किसी में फ्लावरिंग नहीं थी इसलिए मैंने कोई भी प्लांट नहीं खरीदा और एक औरेंज कलर का मिला है फ्रेंड्स देखिएगा औरेंज कलर के जिसमें फ्लावरिंग हुई है उसी प्लांट को मैंने पास हिबिसकस के औरेंज कलर के प्लांट नहीं थे तो मैंने उसी को खरीदा है और उसका फ्राइज उन्होंने प्लांट के रेट मुझे कुछ महय भी लगे और कुछ प्लांट के रेट ठीक ही हैं सस्ते तो नहीं कहूंगी लेकिन ठीक है गेंदे के रेट यहां पर दश रुपए है और नर्सरी में थोड़े से कम है तो ऐसा होता है कोई-कोई नर्सरी में कोई प्लांट कम मिलता है कोई-कोई प्लांट महंगे भी मिलते हैं तो इस तरह से होता है तो आपको जहां सस्ते लगे तो कुछ प्लांट उस नर्सरी से खरीद लिजिए और जहां और कहीं सस्ते पड़ते हैं तो वहां से आप कुछ प्लांट ले सकते हैं और यहां पर देखिए इस तरह से उन्होंने सजा कर रखा है एगलो नीमा का रेट यहां मुझे ज्यादा लगा फ्रेंड्स क्योंकि साढ़े छे सो साढ़े चार सो साढ़े तीन सो ऐसे वह बता रहे थे भईया चोटे चोटे से तो अरेलिया के भी प्लांट महंगे लगे मुझे यहां पर है ग्रोथ अच्छी है प्लांट भी काफी बड़ा है तो आप ले सकते हैं तो इस तरह से यहां की नर्शरी है यहां पर इस्पाइडर के ज्यादा मेरे को प्लांट दिखाई दे रहे थे इस्पाइडर प्लांट पारा में आकर इंदू चौक के से थोड़ा आगे लाइसी आफिस के पास में हैं तो आप यहां से प्लांट ले जा सकते हैं तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स बाए